बहुत सारी महिलाओं का एक ही क्वेश्चन होता है कि अगर पीरियड ना आए तो क्या किया जाए, या फिर पीरियड रुक जाए तो क्या किया जाए, या फिर कई महीनों से पीरियड ना आए तो क्या किया जाए। तो आज मैं आपका एक ही सवाल बोलूंगी कि अगर आपको पीरियड नहीं आते हैं तो इस उपाय को एक बार कर लेना, आपको फर्क दिखना चालू हो जाएगा। कितने भी महीनों से आपके अगर रुके हुए पीरियड्स हैं ना, वो आने लगेंगे और रेगुलर पीरियड्स आएंगे जो हर महिला को आते हैं। तो आज जान लेते हैं कि आपको करना क्या है। आपको क्या करना है, आपको पपीते का सेवन करना है। अब पपीते का सेवन सही ढंग से किस तरीके से करेंगे कि आपके जो रुके हुए पीरियड से आ जाएंगे। तो अगर आप कच्चा पपीता खा सकें तो कच्चा पपीता ज्यादा से ज्यादा खाइए, क्योंकि कच्चे पपीते में पेपिन नाम का एक प्रॉपर्टीज होती है, तत्व होता है, जो हमारे Irregular periods हैं या फिर कई महिलाओं के तीन से चार महीने से पीरियड रुक जाते हैं तो उसको लाने का काम करता है। क्योंकि जो हमारे पीरियड्स रुक जाते हैं वो हार्मोन्स इम्बैलेंस के वजह से रुकते हैं या फिर कई कुछ बीमारियां हो जाती हैं उसके वजह से भी रुक जाते हैं। अगर आप कच्चा पपीता नहीं खा पा रहे हैं तो आप ज्यादा से ज्यादा पका हुआ पपीता भी खा सकते हैं, पर जितना असर कच्चा पपीता करेगा उतना असर पका हुआ पपीता नहीं कर पाएगा। तो इसलिए कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा 200 से 250 ग्राम दो बार पूरे दिन में कच्चे पपीते का सेवन करें। इसके साथ ही जब आप सेवन कर रहे हैं कच्चे पपीता का तो आपको एक घंटा पहले और एक घंटा बाद में आपको ना ही कुछ खाना है और ना ही कुछ पीना है। तो आप कच्चा पपीते का सेवन सुबह खाली पेट ज्यादा करें तो आपको जल्दी फायदा मिलेगा। तो खा करके बताइए कि अगर आपके पीरियड्स ना आए ना तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। आपको डेली खाना है कच्चा पपीता, आप खुद फर्क देखेंगे कि थोड़े से दिन में, यानी कि चार से पांच दिन में आप मान के चलिए कि आपके कितने भी रुके हुए पीरियड से आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना, क्योंकि मैं वुमेन पीरियड्स के लिए, वुमेन हेल्थ के लिए सारी वीडियो लेकर के आती हूँ। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, थैंक यू।